हेलो फ्रेंड्स, मैं सागर आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम लोग छंद को बहुत ही विस्तार पूर्वक और इजीली पढ़ेंगे। और अगर आपको UPTET और CTET से रिलेटेड कोई भी Problem है तो आप नीचे comment box में कमेंट कीजिए ताकि मैं आपके हर Problem का solution दे सकूं। और अगर आप रस को पढ़ना चाहते हैं तो ऊपर आए बटन में क्लिक कीजिए और यहाँ से देखिए। और अगर आप हमारे चैनल पर आए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपसे ऐसी कोई भी नॉलेजफुल वीडियो मिस ना हो। तो चलते हैं, देना करते हुए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। तो चलते हैं, पढ़ते हैं छंद के बारे में। तो देखते हैं छंद के बारे में। देखिए जो छंद होता है, छंद के निर्माण के लिए कुछ प्रमुख चीज़ें बहुत ही सहायक होती हैं, जैसे वर्ण या मात्रा हो गया, दूसरा चरण या पाद हो गया, तीसरा यति हो गई, चौथा गति हो गया और पांचवा हो गया तुक या लय और छठा हो गया क्या, गण। तो इन छह चीज़ों से मिलकर क्या होती है, छंद का निर्माण होता है। अर्थात किसी भी छंद के निर्माण के लिए ये छह चीज़ें अति आवश्यक हैं। It means कह लिया जाए कि छंद के ये सारे के सारे क्या हैं, तत्व हैं। इन सब के बिना किसी भी छंद का कोई अस्तित्व नहीं है। तो छंद के बहुत सारे भाग होते हैं, तो हम लोग सभी भाग को बारीकी से समझेंगे और इन सबको बोलते हैं छंद का अंग। तो हम लोग छंद के पहले अंग को समझते हैं। देखिए पहला अंग है वर्ण या मात्रा। तो हर छंद में देखिए वर्ण होता है, वर्ण मतलब लेटर। देखिए हर छंद में वर्ण होता है और मात्राएं होती हैं। जैसे अगर कोई दोहा लिखा जाए तो दोहा को लिखने के लिए उसमें कुछ लेटर की आवश्यकता होती है, का खा गा की आवश्यकता होती है और कुछ मात्राओं की ई उ की आवश्यकता होती है। तो हर छंद में वर्ण और मात्रा दोनों होते हैं। अब ये जो वर्ण होता है ये दो प्रकार का होता है, एक होता है देखिए लघु और एक होता है दीर्घ। जब भी लघु आएगा तो उसको हम इससे निरूपित करेंगे और जब दीर्घ आएगा तो इसको इससे निरूपित करेंगे। और हम लोग दीर्घ को गुरु भी बोलते हैं। ये छोटा छोटी उ और री, और ये देखिए ये है आ के ऊपर चाँद बिंदी, इसको बोलते हैं अनुनासिक। ये सारे के सारे लघु के अंतर्गत आते हैं और ये जब भी आएंगे तो इसको हम लोग लघु बोलेंगे और इसको इससे काउंट करेंगे। और इसका मतलब होता है एक मात्रा। दूसरा है उसको बोलते हैं दीर्घ, उसको इससे निरूपित करते हैं, इसका मतलब होता है दो मात्रा। देखिए बड़ा बड़ी बड़ाऊ ए ए ओ औ, ये जो है इन सबको बोलते हैं दीर्घ। और बाकी इसके अतिरिक्त देखिए, बाकी इसके अतिरिक्त देखिए अंग और आहा है, तो अंग जो है ये भी दीर्घ है और आहा भी क्या है, दीर्घ है। अंग को बोलते हैं अनुस्वार और आहा को बोलते हैं क्या, विसर्ग। यानी अनुस्वार और विसर्ग किसके अंतर्गत आते हैं, दीर्घ आते हैं। और जब भी आएंगे तो इसको इससे काउंट करेंगे, इसका मतलब होता है दो मात्रा, और दीर्घ को गुरु भी बोलते हैं। तो चलते हैं आगे देखते हैं। देखिए इस चीज़ को हम लोग थोड़ा बहुत समझेंगे। जैसे यहाँ पे देखिए चापराग मात्रा चा है, तो चापराग मात्रा चा जो है उसमें क्या है, बड़ा है, इसलिए इसको हम देखिए यहाँ गुरु से या दीर्घ से निरूपित किए हैं। यहाँ पे देखिए ये ना है, तो ना में केवल ये आ है, इसलिए इसको देखिए एक लगा के निरूपित किए, इसको बोलते हैं लघु। और इसको काउंट करते हैं एक से, इसको काउंट करते हैं किससे, दो से।
अब यहाँ पे हम कुछ विशेष नियम को समझेंगे। देखिए, अगर मान लीजिए किसी भी शब्द में कोई आधा शब्द दिया है, जैसे मान लीजिए आधा ता दिया, आधा का दिया, आधा पा दिया है, तो अगर आधा ता आधा पा के पहले अगर कोई भी शब्द आता है, चाहे वो लघु या दीर्घ हो, तो उसको हमेशा दीर्घ पढ़ते हैं। जैसे यहाँ पे आप देख लीजिए, यहाँ पे आधा ता है, इसके पहले जो आए ये सिर्फ ता है, ये लघु है, लेकिन फिर भी देखिए इसको हम दीर्घ से निरूपित किए हैं, क्योंकि जब भी इस शब्द में कोई आधा अक्षर आता है तो आधा वर्ड के पहले का जो अक्षर होता है उसको सदैव हम लोग दीर्घ में काउंट करते हैं। यहाँ पे देखिए त्वचा है, देखिए यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे जो ता है आधा ता है, लेकिन इसके पहले कोई भी वर्ड नहीं है, इसलिए इसको काउंट नहीं करेंगे। हम काउंट करना प्रारंभ करेंगे वा से, तो देखिए वा वा लघु है और जो चापराग मात्रा चा है इसमें बड़ा का मात्रा है, इसलिए ये क्या है, दीर्घ है। यहाँ पे आस्तीन, यहाँ पे देखिए आधा सा है लेकिन इसके पहले देखिए बड़ा है। जैसा कि हमने बताया कि जब भी कोई आधा वर्ड आए और उसके पहले चाहे लघु हो या दीर्घ, तो उसको हमेशा क्या पढ़ते हैं, दीर्घ। तो ये हो गया दीर्घ, देखिए ये, ये वाला भी दीर्घ है और ये क्या है, लघु है। देखिए हर छंद के निर्माण के लिए चरण या पाद की अत्यधिक आवश्यकता होती है और प्रत्येक छंद, देखिए यहाँ पे लिखा प्रत्येक छंद में प्राय चार चरण, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ प्रत्येक छंद में प्राय चार चरण होते हैं और कुछ छंद ऐसे होते हैं जिसमें क्या होते हैं, छह चरण भी होते हैं। अब ये चरण क्या होते हैं, चरण को हम लोग बारीकी से समझते हैं। यहाँ पे देखिए एक मैं जो रहीम उत्तम प्रकृत का कर सकत कुसंग और चंदन विष व्यापत नहीं चाहे लिपटे रहे भुजंग। तो यहाँ पे आप देखिए जो रहीम उत्तम प्रकृत, इसको बोलते हैं प्रथम चरण। अगला क्या है, का करी सकत कुसंग, इसको बोलते हैं द्वितीय चरण। चंदन विष व्यापत नहीं, इसको बोलते हैं तृतीय चरण। लिपटे रहे भुजंग भुजंग, इसको बोलते हैं चतुर्थ चरण। तो इसी को बोलते हैं चरण और इसी को पाद भी बोलते हैं। तो प्रत्येक छंद यानी हर छंद में चार चरण होते ही हैं, लेकिन कुछ छंद ऐसे भी होते हैं जिनमें छह छह चरण भी उपलब्ध होते हैं। चलिए आगे देखते हैं। तो अगला है यति। देखिए यति क्या होता है, छंद को पढ़ते हैं तो हम लोग विराम लेते हैं और जहां पे विराम लेते हैं, जहां पे रुकते हैं, उसी को बोलते हैं क्या, यति। जैसे ऊपर वाले दोहे में देखिए जो रहीम उत्तम प्रकृत, अब यहाँ पे हम लोग तुरंत रुकते हैं। देखिए रुकने के लिए यहाँ पे कॉमा लगा है, इसी कॉमे को बोलते हैं क्या, यति। तो चलते हैं आगे देखते हैं। देखिए अगला है गति। ये गति क्या होता है, तो गति का मतलब होता है समान प्रवाह। जब भी हम लोग किसी भी दोहे को पढ़ते हैं, रोले को पढ़ते हैं, तो उनको एक समान गति के साथ पढ़ते हैं। जैसे मान लीजिए देखिए जो रहीम उत्तम प्रकृत का करी सकत कुसंग, जो रहीम उत्तम प्रकृत, इसको पढ़ने में जितना टाइम लगा है उतना ही टाइम लगा है का करी सकत कुसंग को पढ़ने में। चंदन विष व्यापत नहीं, और उतना ही समय लगा है इसको भी पढ़ने के लिए, चाहे लिपटे रहे भुजंग, और उतना ही टाइम लगा है उसको पढ़ने के लिए। इसका मतलब गति का मतलब होता है इसके जो प्रत्येक चरण होते हैं, प्रत्येक चरण को समान प्रवाह के साथ पढ़ा जाता है। तो अगला देखते हैं। देखिए अगला है तुक या लय। अब ये तुक या लय क्या होता है, तो हम लोग जब भी तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है एक जैसे वर्ण की आवृत्ति। तो जब भी हम किसी दोहे को, किसी छंद को पढ़ते हैं तो लास्ट में कुछ वर्ण, कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिनकी आवृत्ति क्या होती है, सेम सेम होती है। ये देखिए यहाँ पे कुसंग है, यहाँ पे क्या है, भुजंग है। इनकी जो आवृत्ति है, इनमें से जो साउंड निकल रहा है वो साउंड क्या एक जैसा निकल रहा है, इसलिए वो ये दोनों क्या है, एक दूसरे के तुक हैं, एक दूसरे के लय हैं। देखिए आगे चलते हैं, ये गढ़, इनसे हमको बहुत ज़्यादा मतलब नहीं है, बस केवल इतना समझ लेते हैं कि जो गढ़ है ये बहुत प्रकार के होते हैं, अगड़ मगड़ सगड़ तगड़। तो यहाँ पे मैं कुछ लिख दिया हूँ, इससे हमारा कोई विशेष मतलब नहीं है। बाकी हम लोग इतना समझ गए हैं कि किसी भी छंद के निर्माण के लिए देखिए गढ़, तुक या लय, गति, यति, चरण या पाद, वर्ण या मात्रा, इन सब की आवश्यकता होती है। ये सारे के सारे क्या होते हैं, किसी भी छंद के अंग होते हैं, अर्थात जो छंद की उत्पत्ति होती है वो उनके अंगों से मिलकर होती है। तो चलते हैं आगे समझते हैं। अब पढ़ते हैं देखिए वर्णों को गिनना। तो जैसा कि हमने पीछे पढ़ गया है कि जब भी दीर्घ आएगा तो उसको हम मार्क से गिनेंगे, उसको काउंट करेंगे टू, और जब भी लघु आएगा तो उसको हम एक से काउंट करेंगे, इससे काउंट करेंगे, इसको बोलते हैं क्या, इसको बोलते हैं लघु, तो काउंट करते हैं एक से। तो देखते हैं यहाँ पे एक दोहा टाइप का कुछ लिखा हुआ है, इसको हम लोग काउंट करते हैं। तो यहाँ पे लिखा है जाति न पूछो साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान, मोल करो तलवार का पड़ा रहन दो म्यान। तो इसको काउंट करते हैं। देखिए पहला यहाँ पे जो है जात, यहाँ पे देखिए जा पराग मात्रा जा है, यानी दीर्घ है, इसलिए इसको काउंट करेंगे किससे, दीर्घ से। अगला देखिए ता पर छोटी मात्रा थी, यानी छोटी है, इसलिए इसको काउंट करेंगे वन से। ये भी देखिए ना है, इसमें छोटा है, इसलिए इसको काउंट करेंगे वन से। देखिए पूछो, पापर बड़ा मात्रा पू है, यानी इसमें क्या है दीर्घ है, इसलिए काउंट करेंगे इसको गुरु से। छो, देखिए छो माने ओ आ गया, और जब भी ओ आता है तो इसको भी काउंट करते हैं दीर्घ से। अगला देखिए दीर्घ, अगला अपराग मात्रा आ रहा है इसलिए दीर्घ से, छोटा ऊ का मात्रा आ रहा है इसलिए वन से। इस प्रकार इसको हम काउंट करते हैं। तो ये रहा काउंट करने का तरीका। बाकी जो मैंने ऊपर नियम बताया, इस नियम से हम हर किसी को काउंट कर सकते हैं। एक बार फिर से यहाँ देख लेते हैं। देखिए जब भी छोटा वाला चीज कोई भी आएगा तो उसको हम लघु से गिनेंगे, और ये जब अनुनासिक आएगा तो इसको भी काउंट करेंगे किससे, वन से। बाकी जब बड़ा वाला कोई भी चीज आएगा तो उसको काउंट करेंगे दीर्घ से, और ये जो अंग और आहा आएगा तो इसको भी काउंट करेंगे किससे, दीर्घ से। बाकी ये जो नियम रहा, जब भी कोई वर्ण आधा होता है तो उसके पहले का जो भी वर्ण होता है उसको हम लोग दीर्घ गिनते हैं, और अगर आधा वाला पहले आ गया तो उसको काउंट ही नहीं करते हैं, उसको छोड़ देते हैं। बाकी अगर इतना नियम मालूम है तो आप, तो आप किसी भी छंद के मात्राओं को आसानी से गिन पाएंगे। देखिए यहाँ पे गिनने के बाद क्या होगा, ये जो प्रथम चरण है, देखते हैं प्रथम चरण में कितनी मात्राएं हैं। तो प्रथम चरण में देखिए दो एक तीन, तीन चार, चार दो छः, छः दो आठ, दो दस, दस एक ग्यारह और ग्यारह दो तेरह। यहाँ पे देखिए प्रथम चरण में क्या है, तेरह मात्राएं हैं। दूसरे चरण में देखते हैं, दो एक तीन, तीन दो पाँच, पाँच एक छः, छः चार दस एक ग्यारह। और जो दूसरा चरण है इसमें कितनी मात्राएं हैं, ग्यारह मात्राएं। ये तीसरा चरण है और ये क्या है, चौथा चरण है। इस प्रकार हम मात्राएं गिन लेंगे और अलग-अलग मात्राओं के आधार पे छंदों को अलग-अलग भागों में बांटा गया है। अब इस चीज़ को हम लोग आगे समझेंगे। देखिए यहाँ पे मैं एक एग्जाम्पल और दिया हूँ, तो इसको भी आप लोग काउंट कर लेंगे और अच्छे से समझ लेंगे। बाकी मैं जितना नियम बताया हूँ सारे नियम से ये सारी चीज़ें काउंट हो जाएंगी। तो इस तरह हमने पढ़ा छंदों के अंग के बारे में और छंद जो होते हैं उनके वर्णों को कैसे गिना जाता है। अब हम लोग पढ़ेंगे छंदों के प्रकार के बारे में। तो छंद मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है मात्रिक छंद, दूसरा होता है वर्णिक छंद, तीसरा होता है मुक्तक छंद। अब ये मात्रिक छंद क्या होता है तो इसको हम लोग समझेंगे यहीं पर। देखिए मात्रिक छंद एक ऐसा छंद होता है जिसमें हम लोग सिर्फ उसकी मात्राओं को काउंट करते हैं। छोटी बड़ी छोटाऊ बड़ाऊ, इन सारी मात्राओं को जिनमें काउंट किया जाता है उसको बोलते हैं मात्रिक छंद। अगला देखिए वर्णिक छंद। वर्णिक छंद माने होता है वर्णों को गिनना, यानी ऐसा छंद जिनमें सिर्फ और सिर्फ वर्णों को गिना जाता है, ऐसे छंद को बोलते हैं वर्णिक छंद। देखिए जो तीसरा है इसको बोलते हैं मुक्तक छंद। इसमें क्या होता है कि इसमें पहले लघु आता है, फिर दीर्घ आता है, फिर लघु आता है, फिर दीर्घ आता है, फिर लघु आता है, फिर दीर्घ आता है। इसमें एक प्रोसेस होता है, वो प्रोसेस क्या होती है, पहले से निर्धारित होती है, इसीलिए इनको गिनना नहीं पड़ता, ना तो इनके वर्णों को गिनना पड़ता है, ना तो इनकी मात्राओं को गिनना पड़ना पड़ता है। अर्थात ये वर्णों और मात्राओं से क्या होते हैं, पूरी तरीके से मुक्त होते हैं, इसलिए इसको बोलते हैं मुक्तक छंद। तो इस तरीके से हम लोगों ने समझ लिया कि मात्रिक छंद, वर्णिक छंद और मुक्तक छंद किसे कहते हैं। बाकी आगे हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे मात्रिक छंद के बारे में, और हमको जो पढ़ना है, जो हमारे कोर्स में है या जो भी कंपटीशन एग्जाम के कोर्स में है, वो सिर्फ और सिर्फ है मात्रिक छंद, वर्णिक छंद और मुक्तक छंद। ये किसी भी कंपटीशन के एग्जाम में नहीं पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे हम लोग बहुत ही बारीकी से पहले पढ़ेंगे मात्रिक छंद के बारे में। तो चलिए देखते हैं। देखिए जो मात्रिक छंद होता है ये मुख्यतः तीन प्रकार से होता है। पहला होता है इसको बोलते हैं सममात्रिक छंद, दूसरे को बोलते हैं अर्ध सममात्रिक छंद और तीसरे को बोलते हैं बेसममात्रिक छंद। अब यहाँ पर हम लोग तीनों को बारी बारी से पढ़ेंगे और इनके जो प्रकार है उनके भी बारे में पढ़ेंगे। तो हम लोग डालते हैं पहला हेडिंग, उसको बोलते हैं सममात्रिक छंद। तो यहाँ पे देखिए लिखा है सममात्रिक छंद और इसको समझते हैं। देखिए इसके नाम से ही क्लियर है, सम माने होता है बराबर, मात्रिक माने होता है मात्राएं, छंद माने क्या, छंद के। ऐसा छंद जिनकी मात्राएं क्या हो, बराबर हो, ऐसे छंद को बोलते हैं सममात्रिक छंद। तो सममात्रिक छंद में क्या होता है, जितने भी चरण होते हैं हर चरण की मात्राएं क्या होती है, समान होती है। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ प्रत्येक चरणों में समान मात्राएं होती हैं, और ऐसे छंद को बोलते हैं सममात्रिक छंद। और ये छंद मुख्यतः चार प्रकार के होते हैं। देखिए उनमें जो पहला है उसको बोलते हैं चौपाई, दूसरे को बोलते हैं रोला, तीसरे को बोलते हैं गीतिका और चौथे को बोलते हैं क्या, हर गीतिका। यहाँ पर हम इन चारों को बहुत ही बारीकी के साथ इन चारों का अध्ययन करेंगे। तो देखते हैं जो पहला है उसको बोलते हैं क्या, चौपाई। अब ये चौपाई क्या होती है, चौपाई में कितने चरण होते हैं, क्या टर्म्स ऑफ कंडीशन होते हैं, तो देखते हैं।
देखिए चौड़ा, देखिए चौपाई में कुल चार चरण होते हैं और प्रत्येक चरण में क्या होती हैं, सोलह सोलह मात्राएं होती हैं। जैसा कि हमने पढ़ा सब मात्रा में क्या होती है, सब में मात्राएं सेम सेम होती हैं। तो देखिए यहाँ पे सोलह सोलह मात्राएं हैं, दोनों में क्या है, मात्राएं सेम सेम है। तो चौपाई क्या होता है, तो चौपाई एक ऐसा छंद होता है जिसमें क्या होते हैं, चार चरण होते हैं और प्रत्येक चरण में क्या होती है, सोलह सोलह मात्राएं होती हैं। ऐसे छंद को बोलते हैं चौपाई। और चौपाई में क्या यति नहीं होता, यति माने क्या, वो जो रुकान बिंदु होता है वो नहीं होता है। जैसे मैं बोल दूं जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीत तिहुं लोक उजागर, रामदूत अतुलित बलधामा, इन सब में देखिए कहीं पर फुल स्टॉप नहीं है, कहीं पर रुकाव बिंदु नहीं है, यानी कह सकते हैं कि चौपाई में यति नहीं होता है। चलिए अगला देखते हैं। अगला है रोला। अब ये रोला क्या होता है, तो रोले में भी क्या होता है, रोले में भी चार चरण होता है और प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं, चौबीस चौबीस मात्राएं होती हैं। और इनमें क्या होता है कि इनमें यति लगा होता है। और यति कैसे लगा होता है, ग्यारह और तेरह, यानी इनमें ग्यारह और तेरह मात्राओं के बीच में क्या लगी होती है, यति लगी होती है। और रोला की सबसे खास बात है कि रोला में क्या होता है कि लय सेम सेम होते हैं। लय का मतलब जो अंतिम जिन जिनमें सेम सेम साउंड आते हैं वो चीज़ें क्या होती हैं, सेम सेम ही होती हैं। जैसे मान लीजिए ऊपर देखते हैं तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है जो रहीम उत्तम प्रकृति का गए सकत कुसंग। देखिए कुसंग यहाँ भी है और यहाँ भी क्या आता है कुसंग। अगर ये दोनों सेम सेम होते हैं और वो जो नीचे नियम मैं बताया अगर वो नियम फॉलो करता, देखिए चार चरण भी है, अगर प्रत्येक चरण में क्या होती चौबीस मात्राएं होती और ये ये चीज़ें सेम होती तो ये क्या हो जाता है, रोला हो जाता। तो रोला में क्या होता है, लय सेम सेम होता है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि रोला ही सिर्फ मात्र एक ऐसी छंदी है जिसमें क्या होती है, जो लय होता है वो सेम सेम होता है। चलिए अगला देखते हैं। तो तीसरा है गीतिका। गीतिका क्या होता है, तो गीतिका में भी क्या होता है, चार चरण होता है और प्रत्येक चरण में क्या होती है, छब्बीस छब्बीस मात्राएं होती हैं। इनमें चौदह और बारह पे क्या लगी होती है, यति लगी होती है। चौदह मात्रा के बाद क्या लगी लगी होती है, यति लगी होती है। अगला देखते हैं। तो अगला है हर गीतिका। हर गीतिका क्या होता है, तो हर गीतिका में भी क्या होते हैं, चार चरण होते हैं और प्रत्येक चरण में क्या होते हैं, अट्ठाईस अट्ठाईस मात्राएं होती हैं, उनमें सोलह और बारह के बीच यति लगी होती है। तो चलिए अगला देखते हैं, उसको बोलते हैं अर्ध सममात्रिक छंद। अब ये अर्ध सममात्रिक छंद क्या होता है, तो अर्ध का मतलब होता है आधा, सम का मतलब होता है बराबर, मात्रिक का मतलब होता है मात्राएं और छंद का मतलब होता है छंद। तो देखिए ऐसा छंद जिनमें क्या होता है, मात्राएं बराबर हो, अर्ध माने क्या, आधा आधा। इसका मतलब अर्ध सममात्रिक छंद एक ऐसा छंद होता है जिसमें जितने चरण होते हैं उसके आधे चरण की मात्राएं क्या होती हैं, सेम सेम होती है। जैसे मान लीजिए दस चरण है तो पांच चरण की मात्राएं सेम सेम रहेंगी और अगले पांच चरण की मात्राएं क्या रहेंगी, सेम सेम रहेंगी। तो ऐसे छंद को बोलते हैं अर्ध सममात्रिक छंद। ये भी क्या होता है, देखिए आधे चरण में समान मात्राएं होती हैं और ये मुख्यतः कितने प्रकार के होते हैं, चार प्रकार के होते हैं। कौन कौन होते हैं, तो पहला होता है दोहा, दूसरा होता है सोरठा, तीसरा होता है बारहवें, चौथा होता है क्या, उल्लाला।
अब ये चारों क्या होते हैं तो देखते हैं पहले दोहा के बारे में। दोहा में क्या होता है तो दोहा में चार चरण होते हैं और चार चरण में क्या होता है, पहले और तीसरे चरण। देखिए यहाँ पे लिखा है पहला और तीसरा। पहले और तीसरे चरण में कितनी तेरह तेरह मात्राएं होती हैं। देखिए पहले तीसरे में तेरह तेरह मात्राएं और दूसरे और चौथे चरण में क्या होती हैं, ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। और ऐसे छंद को बोलते हैं दोहा। अगला देखते हैं सोरठा। सोरठा क्या होता है, सोरठा में चार चरण होते हैं और पहले और तीसरे में ग्यारह ग्यारह मात्राएं, दूसरे और चौथे में क्या होती हैं, तेरह तेरह मात्राएं। यानी जो सोरठा है वो देखिए बिल्कुल दोहा का उल्टा है। अगला देखते हैं बारहवें क्या होता है। तो यहाँ पे देखिए बारहवें में भी क्या है, बारहवें में चार चरण है, पहले और तीसरे में बारह बारह मात्राएं हैं और दूसरे और चौथे में कितनी है, सात सात मात्राएं हैं। यानी बारहवें एक ऐसा छंद होता है जिनमें चार चरण होते हैं, पहले तीसरे में बारह बारह और दूसरे और चौथे में कितने होते हैं, सात सात मात्राएं होती हैं। देखिए अगला है उल्लाला। देखिए उल्लाला क्या है तो उल्लाला में भी क्या होते हैं, चार चरण होते हैं और पहले तीसरे में होती है पंद्रह पंद्रह मात्राएं, दूसरे और चौथे में होती है तेरह तेरह मात्राएं और ऐसे छंद को बोलते हैं उल्लाला। यहाँ पे मैं आपको एक विशेष चीज़ बता देना चाहता हूँ। देखिए अगर हम यहाँ पे सोरठा को देखें और रोला को देखें तो रोला और सोरठा बिल्कुल एक जैसा है। जो टर्म्स ऑफ कंडीशन रोला में है वही टर्म्स ऑफ कंडीशन क्या है, सोरठा में है, लेकिन दोनों में डिफरेंस क्या है कि रोला में क्या होता है, रोला में जो ये लय होते हैं वो सेम सेम होते हैं, लेकिन सोरठा में क्या होते हैं, लय सेम सेम नहीं होते हैं। तो आप इस अंतर को समझ के आप किसी भी एग्जाम्पल को अलग कर सकते हो, पहचान सकते हो कौन सा रोला है और कौन सा क्या है, सोरठा है। चलिए आगे देखते हैं। अगला है विषम मात्रिक छंद। देखिए विषम माने होता है भिन्न भिन्न मात्रा, मात्रिक का मतलब होता है मात्राएं, यानी ऐसा छंद जिनमें जितने भी चरण होते हैं, अब ये तो नहीं कह सकते कि हर चरण की मात्राएं भिन्न अलग अलग होती हैं, यानी सभी चरण होते हैं, जो सभी चरण होते हैं सभी चरणों की मात्राएं समान समान नहीं होती है। हाँ कुछ की समान हो, जैसे मान लीजिए पहले दूसरे का चार चार हो गया, कुछ की समान हो सकती है लेकिन सबकी समान नहीं होती। मान लीजिए दस चरण है तो दसों की समान समान नहीं होती है। और ऐसे ही छंद को बोलते हैं विषम मात्रिक छंद। ये देखिए ये मुख्यतः दो प्रकार का होता है। ये पहला होता है कुंडलिया और दूसरा होता है क्या, छप्पे। इसको मैं आप लोगों को बहुत ही अच्छी तरीके से पढ़ाऊंगा। देखिए यहाँ पे है कुंडलिया, कुंडलिया में छह पंक्तियां होती हैं और छप्पे में भी क्या होता है तो छप्पे में भी होता है छह पंक्तियां। It means कह सकते हैं कि विषम मात्रिक छंद एक ऐसा छंद है जिनमें छह छह पंक्तियां होती हैं। देखिए कुंडलियों को कैसे समझ समझेंगे हम लोग, तो देखिए कुंडली का मतलब होता है, कुंडली माने जैसे मान लीजिए हम हाथ में पहनते हैं चुल्ला, ये कुंडली है। जो हम लोग रिंग पहनते हैं वो भी क्या है, कुंडली है। तो कुंडली का सिंपल सा मतलब है कुंडली गोलाकार होता है, वृत्ताकार होता है, उसको हम लोग हाथ में पहनते हैं, इसको बोलते हैं कुंडली। अब इसको हाथ में पहनने के लिए हाथ में डालना पड़ेगा, डालना पड़ेगा मतलब डालना पड़ेगा, तो डालने से हो जाएगा यहाँ पे देखिए डी आर, और डी का मतलब होता है दोहा और आर का मतलब होता है रोला, यानी जो कुंडली होती है वो दोहा और रोला से मिलके क्या होती है, बनी होती है। इसमें भी देखिए क्या है कि इसमें हम लोग जानते हैं कि छः पंक्तियाँ होती हैं और छः पंक्ति में जो स्टार्टिंग की दो पंक्ति होती है वो दो पंक्ति दोहा की होती है और जो बाद की चार पंक्ति होती है वो किसकी होती है, रोला की होती है। और ये मिलके छः पंक्ति हो जाती है और इनके मिलने के बाद जो बनता है उसको बोलते हैं कुंडलियाँ। और इसमें खास बात क्या है कि दोहा की जो पहली पंक्ति है, यानी जो दो चरण है स्टार्टिंग के, जो पहली पंक्ति है, अगर पहले में कितना होता है दोहे में, तो पहले में होता है तेरह, दूसरे में क्या होता है ग्यारह, और ग्यारह तेरह जोड़ेंगे तो कितना आएगा, चौबीस आएगा। यानी जो दोहे में दो पंक्तियाँ होती हैं, इट मीन्स जो चार चरण होते हैं, चार चरण में दो पंक्तियाँ बन-, बनती हैं, तो दो पंक्तियों की जो कुल मात्राएं होती हैं वो आती है चौबीस। और वही सेम काम रोले का भी होता है। यानी इसकी जो प्रत्येक पंक्ति होती है, जो छह पंक्ति होती है, छह पंक्ति की जो मात्राएं होती हैं वो कितनी होती हैं, चौबीस चौबीस होती हैं। चलते हैं देखते हैं अगला, इसको बोलते हैं क्या, छप्पे। अब देखिए इसको भी समझते हैं। देखिए छप्पे में क्या होता है, छह पंक्तियां होती हैं। और देखिए छप्पे का मतलब ऐसे इसको याद कर लीजिए, छप्पे माने होता है छपके से मारना। अगर छप्पे माने छपकी, छपके से मारना, अगर किसी को छपके से मारोगे तो वो रोएगा, रोएगा मतलब क्या, आर ओ रो, मतलब वो रोएगा। अब देखिए यहाँ से आर मतलब हो जाएगा रोला, ओ का मतलब हो जाएगा उल्लाला, और रोला और उल्लाला के मिलने से बनता है छप्पे। इसमें क्या होता है, स्टार्टिंग की चार पंक्तियाँ क्या होती हैं, रोला की, रोले की होती हैं, और बाद की जो दो पंक्तियाँ होती हैं वो होती है उल्लाला की। और चार रोला की पंक्ति, दो उल्लाला की पंक्ति मिलने के बाद जो बनता है उसको बोलते हैं छप्पे। और यहाँ पे देखिए जो चार पंक्ति रोले की होती है उसके प्रत्येक पंक्ति में कितनी चौबीस चौबीस मात्राएं होती हैं, और जो बाद की दो उल्लाला होती है उसके प्रत्येक पंक्ति में क्या होती है, अठारह अठारह मात्राएं होती हैं, और इसे ही बोलते हैं क्या, छप्पे। तो इस प्रकार हमने पूरे छंद को बहुत ही बारीकी से और सरलता के साथ पढ़ लिया। जो मैं बीच में पढ़ाया था कि रोला और सोरठा एक जैसा होता है, उसमें डिफरेंस क्या है, तो डिफरेंस सिर्फ यही है कि जो, जो रोला होता है, रोले में क्या होती है, जो लय होते हैं, जो तुक होते हैं वो सेम सेम होते हैं, लेकिन सोरठा में क्या होते हैं, सेम सेम नहीं होते हैं। बाकी अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी कोई वीडियो आपसे मिस ना हो। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद।